नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम विकास सिंह और आप सभी का स्वागत करते हैं अपने टेक्निकल चैनल में जिसका नाम है ANDROGURUJI। दोस्तों कुछ लोग कह रहे थे कि ये Poco X2 नहीं है, Redmi K30 है। सबसे पहले अगर Redmi K30 होता तो इसके पीछे ब्रांडिंग जो है वो Redmi की होती, ना कि Poco की। तो ये बात तो यहाँ पर क्लियर होती है कि ये Poco K30 नहीं है। और जहाँ तक बात रही चाहे वो Poco X2 हो या फिर यहाँ पर, अ, Redmi K30, phone दोनों सेम है, दोनों के अंदर कोई भी अंतर यहाँ पर नहीं है। उसके अंदर सिर्फ NFC वगैरह का सपोर्ट है, लेकिन इसके अंदर वो नहीं हमको देखने को मिलता। बाकी हमको इसके अंदर सब कुछ जो है सेम देखने को मिलता है। तो ऐसा है फ्रेंड्स, यहाँ पर आज जो मैंने यहाँ पर EU ROM जो है यहाँ पर मैंने फ्लैश कर लिया 20.7.2, जैसे कि आप लोगों की रिक्वेस्ट आई थी कि बताओ यार किस किस के लिए आई है, कौन कौन सी आई है, क्या क्या फिक्सेस आए हैं, तो इन बारे में आज हम बात करेंगे। सबसे बड़े यहाँ पर जो है सारे फिक्स किए गए हैं, कुछ नया यहाँ पर नहीं निकल के आया, जिसके मैंने आपको कल बताया था। यहाँ पर Redmi K30 Pro के अंदर Bluetooth के अंदर Bluetooth में उनका जो है यहाँ पर वॉच वगैरह कनेक्ट नहीं हुई थी, तो कुछ इस तरीके की ऑप्टिमाइजेशन की गई है। इसके बाद यहाँ पर बात करता हूँ, यहाँ पर मतलब लगभग सारे ही डिवाइस को यहाँ पर जुलाई के जो पैचेस देखने को हमको मिल गए, सिक्योरिटी पैचेस। अगर हम Poco X2 की बात करें तो यहाँ पर भी हमको जो जुलाई के जो है पोको जो इसके सिक्योरिटी पैचेस हैं देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर बोला जा रहा है कि यहाँ पर जो GPU performance है उसको इंक्रीज़ किया गया है। यहाँ पर जो अब आपके गेमिंग एक्सपीरियंस है उसको भी और ज़्यादा यहाँ पर अपडेट किया गया, ऑप्टिमाइज़ किया गया है, जिसको आप और अच्छे से यहाँ पर चला पाएंगे। डुअल ऐप्स के अंदर कुछ इश्यूज आ रहे थे, उनको भी यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है। सुपर और लाइव वॉलपेपर के वॉलपेपर के अंदर भी कुछ इश्यूज यहाँ पर देखने को मिल रहे थे लॉक स्क्रीन के अंदर, उनको भी यहाँ पर सॉल्व कर दिया गया। जिन जिनको मिला हुआ है यहाँ पर लाइक K30 Pro हो गया और इन सबको K30 को यहाँ पर सुपर वॉलपेपर का जो है सपोर्ट देखने को हमको मिल जाता है, तो उनको यहाँ पर फिक्स कर दिया गया। अब उनको ये भी देखने को मिल जाएगा। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर फुल स्क्रीन जेस्टर जो काम नहीं कर रहे थे अल्ट्रा बैटरी सेवर मोड में, उसको यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है, जो कि हमारा पिछला चाइना वाला जो अपडेट आया था उसके अंदर भी फिक्स किया गया था। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर नोटिफिकेशन बार के अंदर हमको कुछ फिक्सेस देखने को मिलते हैं। यहाँ पर लाइक यहाँ पर कुछ इश्यूज आ रहे थे तो उनको यहाँ पर फिक्स कर दिया गया। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर सिस्टम लॉन्चर की, तो यहाँ पर भी कुछ यहाँ पर विजिट्स वगैरह आपको यहाँ पर नहीं देखने को मिल रहे थे, जिनको अब जो यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ विजिट्स जो यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहे थे, उनको यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पर लेटर रैपिंग का अभी यहाँ पर कुछ इशू आ रहा था, जब हम वन हैंड यूज़ कर रहे थे या कॉल स्क्रीन पे थे, जब यहाँ पर हमको इशू आ रहे थे तो उनको भी यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है। नोटिफिकेशन की बात करूँ यहाँ पर, तो नोटिफिकेशन के अंदर अगेन यहाँ पर हमारा जो नोटिफिकेशन बार जो वहाँ पर कुछ इश्यूज आ रहे थे, कुछ ऐप्स को जो है Xiaomi के जो कुछ ऐप्स है उनको ये ट्रैक नहीं करा था नोटिफिकेशन को, तो उनको भी यहाँ पर जो है फिक्स कर देगा, आपको देखने को मिल जाएंगे नोटिफिकेशन भी। SMS के अंदर भी एक फिक्स किया गया है। यहाँ पर जब हम डबल टैप कर रहे थे SMS के अंदर, तो यहाँ पर भी कुछ टैक्स का इशू आ रहा था डबल टैप करने पर, पता नहीं क्या चीज़, तो उसको भी यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है। स्कैनर की बात करो तो स्कैनर के अंदर यहाँ पर चाइनीज़ जो यहाँ पर बटन आता था QR scanner में, उसको यहाँ पर रिमूव करके जो अगर मैं आपको दिखाऊँ यहाँ पर, तो उसको फिक्स कर दिया गया स्कैनर के अंदर। अब हमको चाइनीज़ वाले यहाँ पर कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। पहले यहाँ पर चाइनीज़ वाला हमको कुछ देखने को मिल रहा था, उसको यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है। बात करते हैं बाकी चीज़ों की, तो यहाँ पर ब्राउज़र के अंदर भी हमको एक इशू देखने को मिल रहा था। इशू क्या, वो एक नया फीचर आया था चाइना वाली रोम के अंदर, लेकिन वो जब यहाँ पर यू वाली रोम के अंदर आया तो वो भी हमको यहाँ पर इशू देखने को मिल रहा था। जब भी हम कुछ यहाँ पर सर्च वगैरह कर रहे थे तो नीचे की तरफ हमको एक जो है यहाँ पर चाइनीज़ में लिखा आ रहा था, तो उसको अब यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट जो है यहाँ पर ऑफ कर दिया गया है। ट्रांसलेटर बोलते हैं उसको, चाइनीज़ ट्रांसलेटर आया था वो नया, तो उसको भी लाइक जो हमें आप देख सकते हैं गूगल क्रोम के अंदर भी हमको एक ऑप्शन मिलता है ट्रांसलेटर का, कुछ उसी तरीके का ऑप्शन जो है इस ब्राउज़र के अंदर भी हमको देखने को मिला था, जो कि चाइनीज़ लैंग्वेज को यहाँ पर फिलहाल जो है सपोर्ट करता था। तो उसको यहाँ पर जो डिसेबल कर दिया गया बाय डिफ़ॉल्ट, क्योंकि और चीज़ें यहाँ पर जो है नहीं दिखाई देता। यहाँ पर मी मिक्स टू एस का और मी टेन प्रो का और टेन मतलब मी टेन और मी टेन प्रो का जो है यहाँ पर सस्पेंड कर दिया अपडेट, क्योंकि कुछ यहाँ पर Mi two Mi two S के अंदर हमको कंपाइल फेल देखने को मिल रहा था। और इसके अलावा हमको हमको जो है इलेवन, जैसे मैंने आपको बताया था मी टेन और मी टेन प्रो यहाँ पर इलेवन के लिए टेस्ट किए जा रहे हैं, एंड्रॉयड इलेवन के लिए, तो उसकी वजह से यहाँ पर जो है इन दोनों के अपडेट यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं, मतलब तीन डिवाइस उसके अपडेट्स आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलते। और इसके अलावा अगर नॉन इशू की बात करें तो यहाँ पर हमको कोई भी एफएम रेडियो जो है देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों। अब यहाँ पर जो है मतलब अगले अपडेट में फिक्स कर देंगे, शायद कुछ इशू आ गया होगा तो अभी इसके अंदर एफएम रेडियो यहाँ पर नहीं है, देख सकते हैं आप, कोई भी एफएम रेडियो हमको यहाँ पर देखने को नहीं मिलता। लाइक इसके अंदर जो देखने को मिल रहा है, शायद किसी किसी डिवाइस के अंदर प्रॉब्लम हो गई होगी तो इसके अंदर देखने को मिल रहा है, तो कुछ कुछ डिवाइसेस के अंदर हमको नहीं देखने को मिल रहा है। I hope आपको ये वीडियो जो है वो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को यहाँ पर जरूर से लाइक कर लेना, कमेंट करके जरूर बताना वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।